हलो एड वलकम इन निक्स नाई नियूज मैं हूँ आपकी होस्ट नैंसी और आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज सोनाली स्विशल में नाम से ही आप हर कोई यहां समझ ही गया कि हम यहां पर बात करने वाले हैं बॉलेवर्ट दीवा सोनाली बेंद्रे को लेकर सोनाली बेंद्रे जो इन दिनों मेटलाक्टिक कैंसल से गुजर रही हैं इन दिनों सोनाली बेंद्रे जिस कैंसर का शिकार है वो काफी जादा घंब बीर भी बताया चारा है ऐसे में जब ये खबर सामने आई तो सोनाली बेंद्रे फॉरण ही न्यूव्योक रवाना हो गई तब पता लगा कि सोनाली बेंद्रे इन दिनों कैंसर का शिकार हो चुकी है और इस खबर को किसी और के थूर नहीं बलकि खुद सोनाली बेंद्रे ने हर कोई फैन ये सोचने लगा कि आखिरकार सोनाली ऐसी बिमारी का श्रिकार कैसे हो सकती है दरसल आपको बता दें कि सोनाली बेंद्रे एक बॉलेवुड की ऐसी आक्ट्रिस रह चुकी है जो अपने आप पर अपनी फिटनेस पर काफी जादा ध्यान देती थी ऐसे में ऐसी गंबीर बिमारी का निकलना कई सवालों को भी उठाते दिखाए दिया वहीं जहां तमाम खबरे सामने आ रही है कि सोनाली बेंद्रे इन दिनों न्यू यॉक में इलाज करवा रही है उनका कीमो थेरपी प्रोसेस भी शुरू हो चुका है तो वहीं ऐसे में हाल ही में एक ऐ से ठीक एक महीना पहले गोल्डी भेन ने अपने ट्विटर एकाउंट पर एक पोस्ट को शेर किया था जिसमें उन्होंने फैन से सांजा की थी कि आखरकार सोनाली बेंद्रे की करेंट सिचुएशन तब क्या थी ऐसे में उन्होंने कहा था कि सोनाली की जो सिचुएशन है वो स्तर है यानि कि जिस तरहां उन्हें जब नियू यॉक लेके गए थे और अब तक कोई भी सुधार नहीं आया है ऐसे में एक महीना बीत गया उनके इस ट्वीट को मगर उनकी तरफ से अभी तक कोई जवाब सामने नहीं आया कही न कहीं तमाम सवालों को भी उठा रहा ह क्या पूरी खबर है आप देखे हमारे इस खास रिपोर्ट में मौल्भी आक्ट्रिस सणाली बेंट्रे में। सब्सक्राइब अप्रों में अपने समेस्ट से खाए ले लिए जांबपर , पिछले एक महिन पहने उनν्यपति रहता अब की सैटीन केंशो." सब्सक्राइब किया था और उनों में साथी साथ यह भी कहा था कि अब सभी का प्यार और सपोर्ट के लिए मैं धर्लेवाद करता हूं उनकी तबिया स्थिर है और वो बिना किसी परिशानी के अफ़ार प्रीटमेंट भी करवा रही है एक लंबी जर्णी है लेकिन हम इसे पॉजिटिव के साथ शुरू किया है और हम इसे पॉजिटिव से ही ले भी रही है कही न कहीं आज से ठीक एक महीना पहले जहां पर गोल्डी बेल का ये ट्वीट आया था तो वहीं उसके बाद अफ़तर सोनाली को देकर कोई भी जानकारी सामने नहीं आ रही है कही न कहीं पांस के मन ने दिया शंका है कि क्या सोनाली बेंज़े अब सही है क्योंकि एक महीना बीच चुका है जाना वो कीमो थेरपी प्रॉसेस भी करवा रही है तो एहते में कीमो थेरपी प्रॉसेस के 6 स्टेजिस होते हैं एहते में कहा जा रहा है कि सोनाली बेंज़े जो है अब वो 2nd स्टेज पर आ गई है कही न कहीं एक महीना पहले उनके पती का ऐसा बयान सामने आना और उसके बाद अब तक उन्होंने कोई भी जानकारी फान से शेयर नहीं हला कि अगर सोनाली की बात करें तो सोनाली बेंज़े अब कुछ टाइम से उनका भी सोशल मीडिया पर फान से कुछ शेयर करना पन हो शुगा है जहां मज़े तरह से सारी जानकारी को शेयर करते दिखाई दे रही ही वैक टू बैग उन्होंने जादा प्र अपनी जानकारी खुद से ही फान्स को देई पहले अपनी कैंसर की खबर कुछ फांस को बताना जिसे हर कोई खेरान रहे गया फिर उसके बाद उनकी तमाम फोटो सामने आई पर एक वीडियो सामने आई जिसमें वो अपने बालों को खुछ से कटवाती देगी जहां पर हर कोई ऐसी बिमारी से काफी ज़ादा परिशान हो जाता है काफी तूट जाता है तो मालों अब ऐसा लंगरा है कि सुनाली वीडियों एक इंस्पिरेशन के तौर पे भी सामने आ रही है जब ये खबर सामने आई थी तब हर कोई खेरान रहे गया था कि हर कोई यही जानता था कि सुनाली अपने आपको पिट रखने के लिए तमाम चीज़े भी करती है ऐसे में वह ऐसी गंबीर बिमारी कर शिकार होई उससे अफ़र कोई खेरान रहे गया साथी साथ जिस तरहां से वो फैन से अपना कलेक्टिविटी बनाये हुई की अब उनकी कलेक्टिविटी मानों कम दिखाई ले रहे है जिसे कहीं भी फैन्स जो है वो काफी जादा परिशान होते लिगे हाली में सुनाली बेज़े ने अपने इंस्टाग्राम एकाउन पर एक वीडियो को भी श्रेयर किया जिसमें उन्होंने अपनी विवारी का जिक्र तक नहीं किया और उसके कमेंस के अगर बात की जाए तो उसमें फैन्स काफी जादा चिंता जाहर करते हैं कहीं न कहीं यह बुरी खबर भी है और एक इसे चिंता भी कहा जा सकता है क्योंकि ऐसे में सुनाली का कोई अपडेट ना आना तमाम सवालों को खड़ा करता है जहां पर सुनाली अपनी कोई तस्वी कुश्रेयर करके पांस के वो खुश्खबरी देती थी कि वो ठीक है उन सुनाली बेंड्रे को लेकर तो हर कोई उनके लिए दुआएं करता भी दिखाएं देगा है हर कोई यही आशंका जदारा है कि सुनाली बेहत की चल ठीक होकर वापस इंडिया लॉट आए तो आपको बता दें कि इन दिनों सुनाली बेंड्रे जोंगे कीमो थेरपी प्रॉस इस एक ऐसा प्रॉसेस है जिसमें कैंसर के दौना उस पेशिंट को दिया चाता है तो वही इस प्रॉसेस के छे से जिस बताय जाते है और कहा चारा है कि सुनाली बेंड्रे इस निनों सेकिंड स्टेट में हैं ऐसे में हैरान करने वाली चीज यह है कि अब तक सुनाली जिसे लेकर फान्स और उनके चाहने वाली और बॉलेवुड के सितारे भी काफी जादा मनिशान होते दिखाई दे रहे हैं। कि उन्होंने कहा कि शी लाएं जिस तरह के से लड़ती दिखाई दे रहे हैं तो दुआ है कि आपकी ठीक हो और और कोई ऐसी खबर सामने ना हैं जिसे फान्स के विलक प्रीघा जाएं। सो वेल फ्रेंज आपने देखा सोनाली स्पेशल पेज जहां हमने बात की सोनाली बेंद्रे के कैंसर को लेकर हाई हर कोई जानता है कि सोनाली बेंद्रे इन दिनों न्यू यू यॉक में अपना इलाज करवा रही है ऐसे में सवाल और चिंता बस सबसे बड़ी यही है कि जब आज से ठीक एक महिना पहले उनके पती ने ट्वीटर पर फान से इस जानकारी को सांजा किया था तो उसके बाद से कोई भी उनका ट्वीट सामने नहीं आया कहीं सवालों को भी उठा रहा है कि क्या सोनाली बेंद्रे का इलाज सही तरीखे से हो रहा है सच में क्या सोनाली बेंद्रे रिकवरी कर रही है जहां पर इन दिनों सोनाली बेंद्रे कीमो थेरपी के प्रोसेस से जूज रही है तो ऐसे में क्या जो उनकी सिक्स स्टेजिस हैं उनको सही तरहां से वो पार कर पा रही है पानो कहीं न कहीं तमाम तरहां के फान्स भी डरे हुए हैं, फान्स आयदेन उनके लिए दुआएं कर रहे हैं, तमाम तरहां के चीजें भी सामने आ रहे हैं, उम्मीद है और उपर वाले से बस दुआ ही, कि सुनाली बेंदरे बेहत ही जल ठीक ठाक होके वापस इंडिया भी है, अभी सुनाली बेंदरे को वापस आने में काई टाइम भी लगेगा, क्योंकि जहां पर अभी उनका कीमो थेरपी प्रोसेस चल रहा है, तो ऐसे में कीमो थेरपी प्रोसेस के 6 स्टेजिस होते हैं, आपको बता दें कि 6 स्टेजिस तक पहुंचना होता है, और पोर्ट सामने आती है, उसमें जाके क्लियर होता है कि शरीर में इंसान के कैंसर के जितने भी वैक्टिरिया थे, वो खत्म हुए या फिर नहीं, अभी कहा जा रहा है कि ये प्रोसेस काफी लंबा है, ऐसे में गोल्डी बहल का कोई रियाक्शन ना आना, तमाम सवालों को भ काफी जादा चुनता में है, हम आप से दर्क्वास ही करेंगे कि आप इसी तरह लगातार सौनाली के लिए अपना प्यार भीजते रहें, फिलाल आज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही हमें दीज़े इजाज़त तब तक के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भ के लिए प्यार भीजते बसके लिए.